अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज की इस वीडियो में इंशाअल्लाह हम लोग बात करेंगे कि आप लोगों ने Khyber Medical University में merit list के लिए कैसे अप्लाई करना है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब लोगों से छोटी सी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप लोगों की तरफ से नाम होता है हमारे लिए मोटिवेशन होती है। सेकंड थिंग इज़ दैट आप सब लोग कोशिश करो कि वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखो, सो दैट आप लोगों से किसी भी किस्म का पॉइंट, किसी भी किस्म की इन्फॉर्मेशन जो है वो स्किप ना हो। स्पेशली इस तरह की वीडियोस को आप लोग बिल्कुल लास्ट तक देख लिया करो, क्योंकि स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि वो लास्ट तक वीडियो को देखते नहीं हैं, मतलब सारे प्रोसेस को मस-, प्रोसेस को समझते नहीं हैं, डायरेक्टली जाकर अप्लाई करते हैं, फिर उनसे कुछ ना कुछ मिस्टेक होती है, फिर वो डायरेक्टली हमसे ही जो है वो, अ, कॉन्टैक्ट कर रहे होते हैं कि आप इस-, इसका क्या सोल्यूशन होगा। सो लिहाजा उस किस्म के मसले से बचने के लिए पहले आप लोग दस पंद्रह मिनट आराम सुकून से चाहे वो इस वीडियो को देख लो, उसके बाद प्रोसेस को समझ लो, उसके बाद जाकर अप्लाई करो ना, ठीक है। So without any further delay हम लोग चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों ने जो है वो गूगल क्रोम या कुछ भी ओपन कर लेना है, वहाँ पर आप लोगों ने सर्च करना है B S admissions dot K M U dot E D U dot P K, ये सर्च करना है, ठीक है। अदरवाइज़ इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे जा सकते हो। तो ऐसा करने से आप लोग डायरेक्टली इस वेबसाइट पे आ जाओगे। यहाँ पे आप लोग जो है वो इसको अगर नीचे स्क्रॉल करो तो यहाँ पे आप लोगों के पास लास्ट डेट मेंशन है, आप लोग पहले इसको देख लो, फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर जो है वो लास्ट डेट है। अब ये ऊपर लिखा हुआ है अप्लाई हेयर या क्रिएट अकाउंट, आप लोगों ने इस पर क्लिक कर लेना है। जब आप लोग उस पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के पास कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आप लोगों ने अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों ने यहाँ पर अपना सी एन आई सी मेंशन करना है। अब सी एन आई सी आप लोगों ने अपना मेंशन करना है, ठीक है। ये आपके एडमिशन हो रहा है, ठीक है। सो लिहाजा आप लोगों ने अपना C N I C mention करना है। कुछ लोग यहाँ पे अपने फादर का, मदर का या बहन भाई का C N I C enter कर लेते हैं तो आगे जाके आपके लिए मसला बन सकता है, ठीक है। अगर आपके पास सी एन आई सी नहीं है तो आपके फॉर्म बे के ऊपर ये C N I C number mention होता है, तो वही एज इट इज़ यहाँ पे पुट कर लो। लेकिन अगर किसी स्टूडेंट के पास फॉर्म बे भी नहीं है तो उसका एडमिशन ही नहीं हो सकता, ठीक है। एडमिशन के लिए तीन चार चीज़ें मस्ट रिक्वायर्ड होनी चाहिए, फॉर्म बे या सी एन आई सी। बाकी जो डोमिसाइल और ये चीज़ें वो आगे जाके मैं आप लोगों को बताऊँगा, ठीक है। सो लिहाजा आप लोगों ने यहाँ पे अपना C N I C mention करना है। उस पर नीचे आप लोगों ने पासवर्ड सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद उस पासवर्ड को कंफर्म कर लेना है और इसी पासवर्ड को अपने पास किसी जगह नोट भी कर लेना है, क्योंकि बाद में फिर स्टूडेंट्स को मसला होता है तो वो कहते हैं कि हमें पासवर्ड भूल गया है, पोर्टल ओपन नहीं हो रहा। सो उस किस्म के मसले से बचने के लिए आप लोग या तो इधर से पासवर्ड लिख के स्क्रीनशॉट ले लो या फिर उसे अपने पास नोट कर लो, लेकिन नोट लाजमी करो। नेक्स्ट उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे अपना पर्सनल ईमेल मेंशन करना है, ठीक है। ऐसा ईमेल जो कि आप यूज़ करते हो, जो कि वैलिड ईमेल हो। अगर वैलिड ईमेल नहीं है तो ईमेल अकाउंट क्रिएट कर लो पहले, ठीक है। अगर आप लोगों के पास वर्किंग कंडीशन में है कोई ईमेल अकाउंट, आप लोग यहाँ पे मेंशन कर लो। नीचे आप लोगों ने अपने सी एन आई सी की इशू डेट मेंशन करनी है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने नीचे प्रोग्राम सेलेक्ट करना है, ठीक है।
बी एस अंडर ग्रेजुएट उसके बाद आप लोगों ने इंस्टीट्यूट सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। इंस्टीट्यूट आप लोग जो है वो all KMU except IHS Islamabad आप लोग ये करोगे। उसके बाद नीचे आप लोगों ने क्या करना है कि ये कैप्चा कोड फिल करना है। What is captcha code? ये नीचे आप लोग ऑरेंज बॉक्स देख रहे हो, यहाँ पे जो चीज़ लिखी गई है आप लोग इसको जो है वो उठाकर ऊपर लिख लो, ठीक है। अगर कोई वर्ड कैपिटल है, ठीक है, तो आप लोगों ने कैपिटल लिखना है, स्मॉल है तो स्मॉल ही लिखना है, मतलब एज इट इज़ लिखना है। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पर जो है वो क्रिएट अकाउंट पर क्लिक कर लेना है। जब आप लोग क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करोगे तो आप लोगों का अकाउंट जो है वो जनरेट हो जाएगा। आप लोग इसको नेक्स्ट प्रोसीड करोगे तो आप लोगों के पास कुछ इस तरह से इंटरफेस जो होगा। यहाँ पे वो आप लोगों को कुछ इंस्ट्रक्शंस दे रहा है और साथ में आप लोगों से अंडरटेकिंग ले रहा है। इसमें जस्ट यही लिखा हुआ है कि अगर आप लोग किसी भी किस्म का फेक डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो वाइल फिलिंग द फॉर्म या कोई गलत इन्फॉर्मेशन पुट करते हो तो उसके ज़िम्मेदार आप लोग खुद होगे। फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट अगर गलत इन्फॉर्मेशन या कोई फेक डॉक्यूमेंट अपलोड करता है, वो एडमिशन प्रोसेस से बचकर उसका एडमिशन हो भी जाता है, लेकिन ड्यूरिंग द प्रोग्राम उसकी डिग्री किसी भी वक्त कैंसिल हो सकती है, ठीक है। सो लिहाजा आप लोग किसी भी किस्म का फेक डॉक्यूमेंट अपलोड ना करो, ठीक है, और किसी भी किस्म की फॉल्स इन्फॉर्मेशन पुट ना करो, ठीक है। यहाँ पर आप लोगों ने नीचे टिक करना है और उसके बाद यहाँ पर जैसे एक्सेप्ट कंडीशंस एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आप लोगों के पास फॉर्म जो है वो आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों ने अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है वो ऐड करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फुल नेम, उसके बाद आप लोगों का फादर नेम, फादर नेम के बाद आप लोगों ने यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। जेंडर के बाद आप लोगों ने यहाँ पे नीचे डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेनी है। डेट ऑफ बर्थ के बाद आप लोगों ने यहाँ पे सिलेक्ट करना है कि क्या आप डिसेबल्ड स्टूडेंट हो या नहीं हो, तो ये आप लोगों ने सेलेक्ट कर लेना है। अपनी नेशनैलिटी सेलेक्ट करनी है। उसके बाद आप लोगों ने अपना डोमिसाइल यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने अपना पोस्टल एड्रेस, अब व्हाट इज़ पोस्टल और एड्रेस, फॉर एग्जांपल अगर कोई स्टूडेंट एबटाबाद से है तो वो गूगल पे जाकर सर्च करे कि what is the postal address of Abbottabad. अगर कोई पेशावर से है तो वो वहाँ पे गूगल पे जाकर सर्च करे, वहाँ पे कुछ कोड आएगा तो वो यहाँ पे आप लोगों ने मेंशन कर लेना है। आप लोग किसी भी इलाके से हो, ठीक है, तो आप लोगों ने वो चीज़ यहाँ पे मेंशन करनी है। उसके बाद आप लोगों ने अपने मोबाइल नंबर्स की इन्फॉर्मेशन देनी है, ठीक है। और उसके बाद इसको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करने से पहले दोबारा इसको आप लोगों ने रीचेक कर लेना है। मैं बार बार बोलूँगा कि आप लोगों ने रीचेक कर लेना है, क्योंकि हर बार कहने के बावजूद भी स्टूडेंट्स रीचेक नहीं करते। फिर कोई ना कोई स्टूडेंट ये शिकायत लेके आया होता है कि मैंने अब ये इन्फॉर्मेशन गलत पुट कर दी है, अब मैं क्या करूँ। तो फिर अब उसको उस उस वक्त फिर हमारे पास भी कोई सोल्यूशन नहीं होता। फिर कह रहा हूँ कि दोबारा से रीचेक करके तब आप लोग इसको नेक्स्ट प्रोसीड किया करो, ठीक है। आप लोग इसको नेक्स्ट प्रोसीड करोगे तो आप लोगों के पास कुछ इस तरह से इंटरफेस जो होगा। यहाँ पे आप लोगों ने अपनी पिक्चर अपलोड करनी है, ठीक है। यहाँ पे चूज़ फाइल लिखा हुआ है, इस पर आप लोगों ने क्लिक करना है। डायरेक्ट आप लोग गैलरी में चले जाओगे, वहाँ से अपनी पिक्चर चूज़ करो और यहाँ पे अपलोड कर लो। यहाँ पे वाइट और ब्लू बैकग्राउंड का कुछ उन्होंने मेंशन नहीं किया, तो आप लोगों की मर्ज़ी, आप लोग कोई भी कर सकते हो, ठीक है। पिक्चर अपलोड करने के बाद यहाँ पे ऐड के ऊपर आप लोगों ने क्लिक कर लेना है, तो आपकी पिक्चर जो है वो ऐड हो जाएगी। नेक्स्ट आप लोगों ने अपनी एकेडमिक्स की डिटेल्स यहाँ पर एंटर करनी है। सबसे पहले मैट्रिक की डिटेल आ जाएगी, तो उसमें आप लोगों ने अपना रोल नंबर मेंशन करना है। रोल नंबर के बाद आप लोगों के ऑब्टेन्ड मार्क्स, ऑब्टेन्ड मार्क्स के बाद आप लोगों के टोटल मार्क्स, टोटल मार्क्स के बाद नीचे आप लोगों ने अपना ईयर, जिस ईयर में आप लोगों ने मैट्रिक की वो मेंशन करना है। उसके बाद आप लोगों ने अपने बोर्ड का नेम यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप लोग एबटाबाद बोर्ड से हो तो एबटाबाद बोर्ड, अगर पेशावर से हो तो पेशावर, मतलब अपना रिस्पेक्टिव बोर्ड जो है वो यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना। उसके बाद आप लोगों ने यहाँ पे अपनी F.Sc की डिटेल्स नीचे एंटर करनी है, ठीक है। उसका रोल नंबर, आपके ऑब्टेन्ड मार्क्स, ऑब्टेन्ड मार्क्स के बाद आप लोगों के टोटल मार्क्स आ जाएंगे। उसके बाद आप लोगों ने किस ईयर में जो है वो इसको पास किया। उसके बाद आप लोगों ने जो है अपने बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है, F.Sc का बोर्ड, ठीक है। इसको नेक्स्ट प्रोसीड करने से पहले दोबारा से रीचेक कर लेना कि आप लोगों ने कोई डिटेल गलत एंटर तो नहीं की। अगर बिल्कुल ठीक है तो आप लोगों ने जो है वो फर्दर फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। जब आप लोग इसको नेक्स्ट प्रोसीड करोगे तो ये ऑटोमेटिकली जो है वो आप लोगों के KMU CAT की डिटेल्स यहाँ पर एंटर कर देगा, ठीक है। ये एप्लीकेशन खुद ही जो है वो सारी डिटेल्स एंटर कर देगी, ठीक है। आप लोगों ने जिस CNIC से जो है वो टेस्ट के लिए रजिस्ट्रेशन की थी ना, आप लोगों ने उसी CNIC को यूज़ करना है। आप लोग अगर सेम CNIC use कर रहे हो तो ये यहाँ पे ये सारा कुछ ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने खुद नहीं किया, ये जिस CNIC से मैंने टेस्ट की रजिस्ट्रेशन की थी और सेम CNIC जब मैंने यहाँ पर पुट किया तो उसने ऑटोमेटिकली ये मेरी मार्क्स डिटेल्स की सारा कुछ यहाँ पे एंटर कर लिया। आप लोगों ने जस्ट अपने CNIC को रीचेक करना है, ठीक है, और नीचे मार्क्स को रीचेक करना है कि ये वाकई में आपके मार्क्स हैं और ये होंगे आपके ही मार्क्स होंगे, ठीक है। तो ये देखने के बाद आप लोगों ने जस्ट सिंपल इसको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब नेक्स्ट स्टेप में आप लोगों ने कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, तो सबसे पहले आप लोगों ने अपने मैट्रिक का जो है वो सर्टिफिकेट अपलोड करना है। ये मैट्रिक का सर्टिफिकेट क्या होता है, वो जिसको आप लोग सनद कहते हो, ठीक है। अगर आप लोगों के पास है तो उसको अपलोड कर लो, अदरवाइज़ आप लोग DMC भी अपलोड करो तो कोई मसला नहीं होगा, ठीक है, लेकिन ओरिजिनल हो, ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने अपना FSc का जो है वो रिज़ल्ट कार्ड या DMC upload करनी है। उसके बाद आप लोगों ने अपने डोमिसाइल की फ्रंट साइड और बैक साइड दोनों अपलोड करनी है, ठीक है। ये अपलोड करने के बाद आप लोगों ने प्रीव्यू एंड सबमिट फॉर्म पर जो है वो क्लिक कर लेना है। अच्छा जी, नेक्स्ट प्रोसीड करोगे तो आप लोगों के पास कुछ इस तरह से इंटरफेस शो होगा। यहाँ पर आप लोगों ने जो इन्फॉर्मेशन जो है वो पुट की है फॉर्म फिल करते वक्त, उसको कंफर्म करना है, उसको आप लोगों ने रीचेक करना है या उसको आप लोगों ने प्रीव्यू करना है, ठीक है। आप लोग इसको नीचे स्क्रॉल करोगे तो आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन टेबल की फॉर्म में शो हो जाएगी। उसके बाद आप लोग फर्दर इसको नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पे आप लोगों को डिफरेंट कैंपसेस शो कर रहा है और उनकी डिफरेंट कैटेगरीज भी आगे शो करेगा, ठीक है। सो लिहाजा यहाँ पे आप लोगों को किसी भी किस्म का कैंपस या कोई फील्ड सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप लोगों का ऑलरेडी सारी फील्ड्स में अप्लाई खुद ब खुद हो जाएगा, ठीक है। आप लोगों ने फॉर्म फिल कर दिया, this means that आप लोगों ने KMU के तमाम कैंपसेस और उन कैंपसेस में मौजूदा तमाम डिसिप्लिन्स में अप्लाई कर दिया है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आप लोगों ने जस्ट सिंपल यहाँ पे अपना एग्रीगेट वगैरह वो चीज़ चेक कर लेनी है कि क्या ये बिल्कुल ठीक है। उसके बाद आप लोगों ने क्या करना है कि यहाँ पर इसको सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक कर देना है। ठीक हो गया। अब मैं इसको एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट नहीं कर रहा क्योंकि मैंने ये जिस स्टूडेंट के लिए अप्लाई किया है उनका डोमिसाइल अभी तक नहीं बना हुआ, तो वो डोमिसाइल बनाएंगे तो इसके बाद फर्दर वो खुद इसको प्रोसीड कर देंगे। लेकिन मैं आप लोगों को प्रोसेस समझा देता हूँ कि इसके बाद आप लोगों ने क्या करना है कि जब आप लोग इसको एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करोगे तो उसके बाद जो है वो आप लोगों ने क्या करना है कि अपना चालान डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, थ्री थाउजेंड रुपीज़ का चालान आएगा, वो आप लोगों ने बैंक में सबमिट करना होगा। ठीक है, वो उसी चालान के ऊपर मेंशन होगा, खैबर बैंक का या जो भी बैंक है, आप लोगों ने उस बैंक में वो सबमिट करके दोबारा वापस आकर इसी पोर्टल को ओपन करना है और यहाँ पे उसको अपलोड करना है। ठीक है, तब आपका जाकर ये एडमिशन प्रोसेस या अप्लाई प्रोसेस जो है वो कंप्लीट होगा। सो चालान को आप लोगों ने मस्ट अपलोड करना है। ठीक है, बस ये इसका प्रोसेस था। कोई क्वेश्चन वगैरह तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। Thank you.